चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाइयाँ हो या हो कोई भी घर का अन्य सामान, और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी, अभी डाउनलोड करिए Big Bliss app. Big Bliss app पहुंचाएगा सारा सामान दस मिनट में। बिग ब्लिस ऐप है खुशियों की अपनी दुकान।
क्योंकि ये जो फिगर्स हैं, प्रोडक्शन की जो फिगर्स हैं इस समय पर और स्टॉक की जो फिगर्स हैं, ये भी कहीं ना कहीं जो बाजार का जो टेस्ट है उसको बदलने में कारगर होगा। आ, अमित जी, आपके पहले कमेंट, इस समय पर आपको मसालों का बाजार कैसा नजर आ रहा है?
मसालों में अभी सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है इन्वेस्ट की, क्योंकि मसालों में जीरा, हल्दी, धनिया इंडिया ही सबसे बड़ा सप्लायर है और प्रोड्यूसर है।
हम्म हम्म
वर्ल्ड में अभी कोई कंपटीशन नहीं है। सेकंड थिंग जो बीरेन जी ने बोला, आफ्टर कोविड उसकी डिमांड भी बढ़ी है, इम्यूनिटी पावर की लोग सोचते हैं कि इम्यूनिटी बढ़ाता है, बूस्टर की तरह भी उसका यूज बढ़ा ही है।
राइट
पिछले दो सालों में उसका कंजप्शन कितना बढ़ा उसका कोई अंदाजा नहीं है।
हम्म
तो हमको लगता है, और ये जो अभी यूक्रेन रशिया का जैसे सर ने बोला, उसकी वजह से वहां से धनिया का जो इम्पोर्ट होना था इंडिया में भी या तो अदर कंट्री में, थर्ड कंट्री में जाना था, शायद मेरे को लगता है सारी डिमांड शिफ्ट होके इंडिया में ही आएगी धनिया में।
हाँ।
और जीरे में भी तुर्की सूरिया का अभी कोई वजूद ही नहीं है। और एक कंट्री अफगानिस्तान भी सप्लायर था, तो अफगानिस्तान भी तालिबान की वजह से कोई सप्लाई जोन में आएगा नहीं।
हम्म हम्म
तो जो भी मसाला जाना है वो इंडिया से ही जाना है।
हम्म हाँ।
मतलब तो पूरी तरह से मोनोपोली बोले अपन तीनों मसालों में। ऐसा माहौल कई सालों के बाद आया होगा, मैंने तो नहीं देखा अभी तक, शायद बीरेन जी या तो अश्विन जी ने देखा होगा ऐसा टाइम।
हाँ। हाँ अमित जी, धनिया को लेकर के मेरा सवाल ये है कि हम बाजारों के अंदर, चाहे वो मसाला बाजार है या कोई भी agri कमोडिटीज आप उठा लो, र्यूमर्स के ऊपर बहुत चलता है।
हाँ जी।
मैं आपको दो तीन साल पुराना एक एग्जांपल दूं तो जब एक तेजी हमने जीरे के अंदर आते हुए देखी थी दो साल तीन साल पहले, दो हजार आ, मैं बात कर रहा हूं ये आपकी सत्रह अठारह अठारह की, दो हजार अठारह की, दो हजार अठारह उन्नीस के बीच के अंदर में जीरे के अंदर में एक तेजी, एक जंप आते हुए देखा, उसके पीछे पीछे धनिया को चलाने की एक कोशिश की गई थी। तो एक ट्रेडर लॉबी खड़ी हो जाती है, वो उसको मैनिपुलेट करती है कमोडिटी को, क्योंकि कमोडिटी का साइज बड़ा छोटा होता है। और agri कमोडिटी में पर्टिकुलरली अगर मैं धनिया की बात करूं, जीरा की बात करूं, जब आपके पास एक फिगर होती है कि इतना का प्रोडक्शन है तो आप मार्केट का साइज निकाल सकते हो कि ये इतना का करोड़ का बाजार है। ऐसा ही कुछ धनिया के अंदर भी देखने को मिला था, लेकिन धनिया का स्टॉक अवेलेबल बहुत था, प्रोडक्शन के फिगर्स बड़े अच्छे थे, उसके बावजूद धनिया के अंदर में एक कार्टलाइजेशन हमने देखी थी।
अब कार्टेलाइजेशन से कैसे बचा जाए, र्यूमर्स के बाजार से कैसे बचा जाए? ट्रेडर्स र्यूमर्स के ऊपर पे कई बार बिना सोचे समझे एक्ट कर लेता है और अपने हाथ जला देता है। तो उस सिचुएशन से ट्रेडर्स को कैसे बचना है, क्योंकि आप फिजिकल ट्रेड के अंदर में हैं और डे रूटीन के अंदर में आपके सामने भी ये सारी चीजें आती होंगी और इस तरीके के डेटास भी आप लोगों के पास में आते होंगे और बहुत सारे ट्रेडर्स अपना अपना जो भी उनके पास में नॉलेज ये कह लीजिए या इंफॉर्मेशन होती है उसके ऊपर पे एक बायस होकर के कहीं ना कोई कोशिश करते हैं कि दूसरा ट्रेडर भी उस वेव के साथ बहना चालू कर दे। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर में आप क्या करते हैं, और जो इस समय पर हमारे ट्रेडर्स भाई इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उनके लिए आपकी क्या सलाह रहेगी?
देखो, रूमर्स तो बाजारों में कभी फैलाया भी जाता है और कभी आते भी है, उनसे प्राइसिंग अप डाउन करने की कोशिश होती भी है और होती रही है पास्ट में। उस उस सिचुएशन में हम अपने हिसाब से जो फंडामेंटल है उसको क्रॉस चेक करते हैं कि अपन फंडामेंटल जो सोच रहे हैं, जो प्रोडक्शन सोच रहे हैं, डिमांड सोच रहे हैं, उसका क्या फंडामेंटल है, साइड प्रोडक्ट के क्या रेट्स है, दूसरी फसल आएगी तो उसके हिसाब से क्या सोइंग होगा नहीं होगा, लैंड की अवेलेबिलिटी क्या होगी, किसान का रुझान किस तरफ से होगा, उसका एक आइडिया लगाते हैं।
हम्म
बाकी रूमर्स के साथ साथ तुरंत फिजिकल मार्केट वाला पर्सन जुड़ नहीं सकता। अगर डिमांड आती है तो हम उसको चेक करते हैं कि भाई डिमांड एक्चुअली क्या रेट में आ रही है, सिर्फ बोलने के लिए डिमांड है या एक्चुअली कोई ट्रेड भी कर रहा है,
हम्म हम्म हम्म
तो उसके हिसाब से अपने को ढलना। अगर माल आप, आप सपोज आप करो कि हंड्रेड रुपीज का रेट है और आपका एक सौ दो में भी बिक रहा है, तो आपको उसको कर लेना चाहिए कि नहीं, कहीं ना कहीं डिमांड है, सिर्फ रूमर नहीं है।
हम्म
अगर आपका अप रेट में भी बिक रहा है और बिक नहीं रहा है तो आपको समझना चाहिए कि भाई चलो ये रूमर है, अगर ये एक्चुअलिटी होती तो कहीं ना कहीं फिजिकल पचास परसेंट तो उसमें कन्वर्टेबल होता जो आपकी इंक्वायरी हो रही है।
हम्म हम्म हम्म
तो आप ट्रेडर्स को तो हर टाइम रूमर्स में, चाहे सच्ची हो या झूठी हो, लेकिन रूमर्स से तो बच के ही रहना चाहिए। यही ट्रेडर के लिए हेजिंग है।
राइट। अमित जी, अमित जी आपको क्या लगता है धनिया इस समय पर इंटरनेशनली अगर हम बाजार को देखते हैं तो आपको धनिया कैसा नजर आता है? धनिया इस बार दो हज़ार बाईस के अंदर में क्या वाकई में ही मुनाफे के अंदर एक अच्छा तड़का लगा पाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल लगा पाएगा।
हाँ,
ये मसाले में मसाले में जो ब्लेंडिंग मसाला होते हैं उसमें सबसे सस्ता धनिया ही है।
ओके,
उसके नियर का price का जीरा भी आज बड़े अच्छे रेट पे हो गया है। तो धनिया ओपन हो गए रेट, जो मिक्स ब्लेंडिंग में जाते हैं, जो सारे मसाले पीस के साथ में जो ब्लेंड बनते हैं करी पाउडर वगैरह, तो उनमें धनिया का जो बेस बनता है उसमें सबसे सस्ता धनिया ही, तो उसका कंजप्शन घटने का कोई कारण नहीं है।
हाँ, ओके, ओके।
और धनिया के फंडामेंटल ऐसे है कि कैरी फॉरवर्ड लास्ट दो हज़ार चौदह के बाद सबसे नीचा कैरी फॉरवर्ड है
हम्म।
और क्रॉप भी बहुत कम है, पिछले छह सात सालों में इतनी कम क्रॉप देखने को नहीं मिली है। हालांकि रेट
हमारे दर्शकों को कोई नंबर दे पाए कैरी फॉरवर्ड स्टॉक का और प्रोडक्शन का?
मेरे आइडिया से आज के दिन में पच्चीस से सत्ताईस lakh bag carry forward होगा और नया क्रॉप आएगा गुजरात, राजस्थान, एम पी मिला के पैंसठ लाख बैग्स
पैंसठ लाख बैग्स के बाद में आ, आ, मतलब आपको लग रहा है कि प्रोडक्शन आएगा इन तीन स्टेट से और पच्चीस तीस लाख का कैरी फॉरवर्ड है। और एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप?
कैरी फॉरवर्ड है। एक्सपोर्ट पिछले दो तीन सालों से पचास हजार टन के आसपास, मतलब साढ़े बारह लाख बोरी के आसपास के ऑथेंटिक फिगर आ रहे हैं स्पाइस बोर्ड के।
ओके।
पिछले साल से कंटिन्यू हाई ट्रेड पे ही हो रहा है। हाई डेटा जो बनता है पचास अड़तालीस से पचास बावन हजार टन का, उसके आसपास ही अपना एक्सपोर्ट हो रहा है।
हाँ हाँ
तो एक्सपोर्ट मेरे को लगता है उसी के आसपास ही जाएगा। अपने को एक कंपटीशन आ रही थी यूक्रेन रशिया से, क्योंकि गल्फ फूड में काफी उनके सौदे हुए थे थर्ड कंट्री के, जो इंडिया से इंपोर्ट करते हैं उन्होंने वहां से इंपोर्ट किया था।
हाँ हाँ।
लेकिन रशियन बैंक बैन हो जाने से और यूक्रेन के पोर्ट डैमेजेस होने जैसे से मेरे को नहीं लगता कि अगली दीपावली तक कोई नए सौदे इंपोर्ट के होंगे यूक्रेन के।
ओके ओके।
तो अपनी एक तरह से मोनोपोली बन गई है अभी। पाँच छह महीने की परिस्थिति जो अलग होगी वो अलग बात है, लेकिन अभी अपने को कंपटीशन में वो नहीं आ रहा है।
हाँ हाँ।